हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई टैक सपोर्ट चैनल फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से हम अपने सिस्टम को जब अपग्रेड करते हैं जैसे कि विंडोस 7 आप चला रहे हैं तो विंडोस 8.1 या फिर विंडोस 10 में अपग ग्राफिक ड्राइवर जो है वह पराना आपको सिस्टम को जा रहा है तो स्क्रीन भल बल faHaq हे तो इस वजह से काफी सारे रोग अपग्रेड़ नहीं हो पा रहे हैं चूशच कर रहे हैं टूर बढ़ तो परोग नहीं होट हैं यह पर एपको कोई बहार से डाउन गिरेड ह या Windows 10 है तो आप उसमें इंटेल का HD Graphic Driver आप इंस्टॉल कर सकते हैं उसका थोड़ा method डाला गया फ्रेंड्स मैं आज आपको बता देता हूं कि किस तरह से आप उसको लैपटॉप या फिर डेस्क्टॉप में डाल सकते हैं तो देख लेते हैं उससे पहले फ्रेंड्स मैं कहना लिए रहा है या computer भी लिए आ सकता है तो इस पहरे जाने के बाद right click कीजे तो जैसे हम right click करेंगे तो यहां पर हमारे सामने जो नीचे सबसे properties लिए रहा है तो आप इस पहरे खिल किजे तो जैसे यह आप properties पहरे करके तो वहां आपका एक system खुल जाएगा और इसमें आपक क्लिक कीजे तो जैसे ही हम friends device manager पर click करेंगे तो उसके बाद यहां पे काफी सारे driver यह शो करेगा जितने भी हमारे laptop या desktop में driver पढ़े हुए वो यहां पर सारे शो करेगा तो यहां पर आपको क्या करना है जो display adapter लिएक्टर लिए तो आप इस पर double click कीजे जैसे इस पर double click करे करेंगे तो यहां पर अभी आपकी जो भी उसमें graphic driver पढ़ा हुआ है तो वीजी ग्राफिक driver शायद हो सकता है या फिर आपका कोई basic driver हो सकता है लेकिन वहां पर अभी Intel HD graphics लिखके नहीं आता होगा तो friends यहां पर हमें करना क्या होगा इस पर हम right click करेंगे और जो update driver software लिखक तो हमें सबसे पहले तो अपने laptop या desktop में internet से connect करना पड़ेगा उसके बाद यहां पर हम search automatically पर click कर देंगे तो जैसे हम यहां पर click करेंगे हमारा जो भी driver है वो यहां से अब search होने लगेगा और जो भी हमारे laptop या desktop के लिए comfortable है तो यहां से वो उसी driver को download और install कर लेगा नहीं आप से install हो जाएगा कर दो जाएगा यह अब इंस्टॉल हो चुका है फ्रेंड्स देख सकते हैं आप यहां पर Intel HD Graphics लिखके आ गया है और यह successfully इंस्टॉल हो चुका है तो इसको हम यहां से एक बार close कर देते हैं और यहां से close करने के बाद वापस जाते हैं अपने ड्राइवर वाली लिस्ट में और आप देख सकते हैं यहां पर Intel HD Graphics लिखके आ गया है इसकी जगह पहले यहां पर basic display लिखके आ रहा था तो फ्रेंड्स आप यहां से हम इन सब को close कर देते हैं और एक बार आपको अंदर से दिखा देते हैं तो यहां राइट क्लिक करने के बाद परसनलाइस पर क्लिक कर दीजिए और परसनालिस पर क्लिस करने के बाद आप देख सकते हैं यहां पर एडवांस में जाके और यहां पर यह सेटिंग में दिखा रहा है इंटेल का यूबी ग्राफिक ड्राइवर है तो वह इंस्टॉल हो चुका है जूसके लाभा मैं इसका खुछ सकती है और यहां पर यहां पर हो तो उसके प्राइवर हो सपूर्ट नहीं करेंगा वाई चांस कोई अगर software उसके match का मिल जाए तो हो सकता है कि वो उसमें support कर जाए और ज्यादतर वहर बाला जो भी driver होगा वो support नहीं करेगा तो आपको यहीं setting में जाने के बाद device manager में जाने के बाद आपको अपने जो भी driver है वो वहाँ से update करना है तो friends आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो के देखने के लिए और अगर आप हमारे और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं और हमारी वीडियो को like और share जरूर करें तो मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ Thank you